और आज 36 गड़ के लिए बड़ा ही खुसी का विशे है और इस खुसी को आपनों के माध्यम से हम लोग पूरे प्रदेश के लोगों तक और विशेश कर जो पिछले 5 साल कॉंग्रेस पार्टी की सरकार में पड़ान मंतरी आवास से बंचित हो गए थे उन तक मुचाना चाहत हैं और इसी निमित आज आज आप लोगों को यहां पर बुलाए हैं सबको मालूम है कि पिछले 5 साल जब 36 गड़ में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी स्विभूपेश गए उसके मुख्या थे तो प्रधान मंतरी आवास योधना जो गरीबों के लिए बहुत ही कल्यान का योधना है कि उनके सिर्व में च्छत देने का योधना है जिसमें 18 लाग लोग बंचित हो गए थे तातकालीन सरकार राज्यांस जो 40 परसेंट का रहता है वो इसलिए जमान नहीं की कि योधना में प्रधान मंतरी सब्द जुड़ा था और कही न कहीं इसका स्टे भारती जनता पार्टी की सरकार को और नरेंद मोदी जी को चला जाता इसलिए 18 लाग गरीब लोगों का हग जीना गया और सबको मालूम है कि 2023 के विधान सभा चुनाओं परचार के दोरान हमारे देश के असबस्वी पधान मंति नरेंद मोदी जी 36 जनता से वादा किये थे कि इस बार भारती जनता पार्टी की सरकार बनेगी तो जो भी मुख्यमंत्री होगा वो मुख्यमंत्री सबसे पहला काम 18 लाग गरिमों का आवाज सुख्रित करने का करेगा यह हमारे आदने परधान मंत्री जी ने चत्रीगर की जनता से वादा किया था मोदी की गारंटी भी यह है और मुझे बताते हुए खुसी हो रही है कि 13 दिसंबर 2023 को हमारी सरकार सपत ली और 14 दिसंबर 2023 को पहला के मिनिट में ही हमारी सरकार ने 18 लाग परधान मंत्री आवास की सुख्रिती दे दी और जो 40 परसेंट रासी राजजान्स होता है उसकी व्योस्ता हमारी सरकार ने कर लेकिन यह आवास बनने में देरी इसलिए हुई कि उस वित्यवर्स में जो रभ केंद्रांस 36 गड़का था जो कि प्रदेश की सरकार राज्यांस जमा नहीं कि थी इसलिए भारत सरकार ने उस पैसे को दूसरे राजवें आबंडित कर दिया था लेकिन जब नया वित्यवर साया दोहजार चोबीस और बच्चीस का तो कल ही हमारे 36 गड़ के लिए कुल कुल कि आठ लाग शाली सजार नौसो एकटिस कि प्रदानमंती आवास की स्विक्रती भारत सरकार से मिली है और इसके लिए पूरे 36 गड़ के तरफ से 36 गड़ के तीन करोड जनता के तरफ से और विशेश कर प्रदानमंती आवास से जो वहानित होंगे सब के तरफ से हमारे देश के असोश्य प्रदानमंत्री स्री नरेद मोधी जी को बहुत बहुत उनको धन्यवाद करते हैं उन्होंने हमारे 36 गड़ को आठ लाग शाली सजार नौसो एकटिस प्रदानमंति आवास की सुक्रती दी है और हम लोगोंने 18 लाग प्रदानमंति आवास की बाती है तो इसमें आठ लग शाली सजार नौसो एकटिस की शुक्रती तो मिली है और इसमें कि एसी सी सी को हजार ग्यारण में से कि एसी सी सी तो हजार ग्यारण जी सुची के लोग पिछले पांस साल में बंचित हो गए थे और सिर्फ 36 गण में बंचित हो गए थे बाकि सभी प्रतिसों में एसी सी सी तो हजार ग्यारण की सुची वाले प्रदानमंति आवास से लावानित हो गए थे लेकिन यहां की सरकार की निश्कृता के कारण या वनलब नहीं करवाने के कारण मंचित हो गए थे तो आज जो हम लोग को आट लग चालिस हजार ग्यार ग्यारा वाली सुची में से हैं और बागी एक लाग 47,600 यह जो आवास पलस वाले हैं आवास पलस जिस प्रदेश ले सिर्षी चे 2011 की सुची वालों को प्रदानमंति आवास का निर्माट करवा दिया उनके हाँ आवास पलस भी सुरू हुआ तो हमारे हाँ तो एसी सीची 2011 के लोग लाग नहीं ले पाई थे तो आवास पलस का तो प्रस्न ही नहीं उरता था लेकिन आज एक साथ एसी सीची चे तो हजार ग्यारक का छे लाग निनानवे हजार तिनसो एक तीस और उसके साथी साथ एक लाग सैंतालीस हजार छे सो ये आवास पलस वाले हैं जिनकी भी स्विक्रती छत्तिजगड को मिली है और बाकी पी-एम जन्मन योजना जो बीबी टीजी लोगों के लिए है विशेश विच्छनू सुन्तित जन्जाती के लोग जो राजपसी के दत्तक पुद्र कही जाते हैं से कोरवा विरोर अभूज माडिया पंडो वैगा इनके लिए जो पी-एम जन्मन योजना हमारे प्रधानमंत्री चला रहे हैं उसमें 24,064 ये प्रधानमंत्री आवास ब प्रधान सबहा का चुनाव आया तो एक प्रधानमंत्री आवास योजना का सुरवात किया था जिसमें 47,090 लोगों के शुक्रिती दी थी उन्होंने और एक किस्त भी जारी किया था 25,000 का हम लोग कोई बहुत भावनी करते हुए उनको भी अपने आवास योजना में सामिल कर लिए हैं और दूसरी किस्द जारी कर दिये हैं और तिसरी किस्द भी उसमें जारी कर रहे हैं तो यह उदारता हमारी 71 की सरकार ने इन 47,090 लोगों के उपर में भी किया हैं और पिछले जन्वरी से लेकर यह अगस्त तक यह आठ महिने में एक लाक निनानवे हजार प्रधानमंती आवास का निर्माड जो कई अधुरी थे उसको भी पूर्ण कराने का काम शर्तिगर की सरकार ने किया है इस तरह से कूल मिलाके हम लोग आने वाले समय में जो अठारा लाक प्रधानमंती आवास की बात कही थी वो अठारा लाक आवास गरीबों को हमारी सरकार देने के लिए बचन बद है